नमस्कार स्वागत है आपकर इस्टिव इंडिया में मैं हूँ दीपाउपाध है बढ़ते हैं आची खबरों की और जीत की बाद पहली वार ओस्या माँशने पर गामी नोव कारी करता हो निश्वालव माला पहना कर स्वागत किया देखे हमारे समाधादा इश्वजीत की एग रिपोर्ट हाली में संपन हुए चुना में निर्वाचित ओस्या विधा एक सुर्षित दिव्या मदेणा वा उनकी माता लिला मदेणा का कारी करता हो वो समर्थ को द्वारा भव्य सागत किया गया जनसमों समारों को संबोधित करते हुए दिव्यम अदेना ने कहा कि पिछले पांस साल से राजकारिय वो ओसिया के विकास की कारिय ठप थे उन्हें वे कड़े शासन के सांद भष्टाचार मुक्त कर कारियों को गति देगी दिव्यम अदेना ने इस भारी जीत को युवाओं की जीत बताया वहीं उन्होंने ओसिया के सुगम भविश्य है तुजातिवात की राजनिती वगुंडा राज को सीरे से खतम करने की बात कही अधिकारियों को भष्टाचार मुक्त कारिय करने ही तु सुझाव दिया उन्होंने बार बार अपने दादा स्वर्गे परस्राम जी मदेना का हवाला देते हुए ओसिया के विकास वदली तो पिछड़े किसानों हेतु सभी की विकास की बात पर पुर्जोर जोर दिया इस जनसमुह धनिवात कारेकरम में दिव्या मदेना के तैसमे से करिब तीन घंटे देरी से पहुँची मगर जनसमुह की भारिभीन ने उनके स्वागत के लिए इंतजार किया दिव्या मदेना प्रस्रा मदेना के जैकारों से सभास्तल को गुंजायमाई किया इस मौके पर जनसमुह सहित कई दिगजनेता मौझूद रहे पर इत्रट संकल्प के साथारी हूँ ओसिया में शातिवात की राज़नीती को बंद करूँ ओसिया में कुड़ना राज़बंद का दूँजा ओसिया को घष्टा चार रुप साशन दूँगी काफिले पे पत्थर मारो तो कोई गम नहीं लेकिन तलच भाईयों के ख़़ पे पत्थर नहीं मारने दूँजी इस लिए लेकिन शाशन ऐसे नहीं होता शाशन भ्यवस्ता को जो धीमक पाथ साल के अंदर लग गई नेता की नेत तुशंता की कमी से उसे तुझारू करने के लिए मुझे दुगनी कड़काई रखनी पड़ी बिश्वास किलाती हूँ जादिबाद की राजनी जी खतम करूँगी गुंडा राज खतम करूँगी फ्रस्टाचार मुट्साशन दूँगी और इस परिवर्तन और आशा के साथ में आपने मुझे जिदा कर भेदा आए मैं पास साल आप के लिए रिसॉर्ट भाव से बिना फेद भाव के कम करूँगी आप आए आप आशेवाद दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद गलत राह पर फटक दे नहीं और स्या के युबाव को अब रादिक सत्य विदियों में शामिल नई होने दूंगी ये बात भी साफ कर देदी आए और सिया के एक नए संकल्प बढ़ नए विपास की डूर के साथ युगदान दीजिए मेरा साथ दीजिए मैं पांक साल गंग दराब के लिए सुचान हुप्यवस्खा का बनाई रखो मेरे पता में मुझ से कहा जब मैं ठीट कर पहली बार गई मुझे लगा वो मुझ से पूछेंगे कि दिप्या चुनाव कैसे लड़ा लेकिन उन्होंने मुझ से कहा कि तुमने चुनाव बड़ा सुंदर लड़ा मुल्यों पे लड़ा बिना संजोतों के लड़ा कोई भी दिक्कत आए तो नीस संकोच उसी वक्त उससे बात कीजिए पात साल के अंदर जो व्यवस्था पिछले पात साल में रही ठाने नीलाम हो रहे थे अधिकारियों की क्या बंदर बात मची थी बदले की भावला से राजनेता काम कर रहे थे मैं ऐसी सारे व्यवस्था का परिवर्टत करूँगी और बदले की राजनीती से काम नहीं करूँगी इसको बात साब कर देदे मैं मदेना साथ के सिध्धान्तों की परिचारख बनूँगी और सिध्धान्तों और मुल्यों के उत्स उसके उदेश्य के लिए राज्य का परिद्याग करना पड़े ऐसा संकल्ब लेकर दियाएं लेकिन संगर्शों से पीठ नहीं पोड़ी है न मोड़ूगी आपके हितों की रक्षा करना काजा न्यूस अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें और शेर एंड कॉमेंट करना ना भूले